क्यों लेते हैं शादी की समय साथ फेरे, जाने इसका अर्थ और महत्व, हिंदू धर्म में सोलर संसकार का विशेश महत्व है, इनहीं में से एक ही विवाह संसकार भी है, विवाह वो पवित्र बंधन है जो न सिर्फ दो लोगों का मिलन है, बल्कि यह उत्तरदायत्व का वह विवाह संपन नहीं होता, आए जानते हैं शादी की समय साथ फेरे ही क्यों लिये जाते हैं, क्या है इन साथ फेरों का महत्व, धर्म रंतों के अनुसार प्रित्वी पर सारी महत्व कून चीजों की संख्या साथ ही मानी गई है जैसे संगीत के साथ सूर, इंद्रधनुष क साथ रंग, साथ समुद्र, सब्तत्रिशी, साथ दिन, साथ चक्रक, मनुष्य की साथ प्रियाएं, साथ तारे, आदी यही वज़य है कि वैदिक और पौरानेक मान्यताओं में साथ की संख्या को बहुत शुब माना गया है इन्ही को ध्यान में रखते हुए साथ फेरे लेना की मान्यता है हिंदू संस्कृति में शादी में साथ फेरे लेने का संबंध साथ जन्मों का बंधन माना जाता है विवाह में वरवदू के साथ फेरे लेने की प्रक्रिया को सप्तपदी भी कहा जाता है अगनी को साक्षी मानकर वरवदू साथ फेरे लेते हैं और साथ जन्मों तक्तन, मन और आत्मा से पती-पत्नी की रिष्टे को निभाने का वादा करते हैं ये साथ फेरे ही हिंदू विवाह की स्थिर्टा का मुख्य स्तंभ है साथ फेरे साथ वचन के साथ लिए जाते हैं हर फेरे का एक वचन होता है जिसके जरिये वरवधू जीवन भर हर तरह से साथ निभाने की प्रतिग्या लेते हैं हिंदू प्रथा में इन साथ फेरों और वचन का महत्व है दो लोगों का शारीरिक और आत्मिक रूप से एक होना, जिसे विवाह का पवित्र बंधन कहा जाता है। कहते हैं कि मनुष्य साथ जन्म लेता है, इसलिए वरवधू को साथ जन्मों का साथ ही कहा जाता है। दोस्तों, आपको ये कहानी कैसी लगी? कृपया कमेंट करके जरूर बताएं और ऐसी ही और भी बहुत सारी कहानियों को सुनने के लिए चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।